हाय, कैसे हो दोस्तों? मैं हूँ ठीक ठाक ही हूँ यार, सिर दर्द हो रहा है। बाहर इतनी ह्यूमिडिटी है ना, बारिश होती है, पता नहीं कैसा माहौल है। ठीक है, टॉपिक यही है, हेडेक, सिर दर्द, चाहे वो माइग्रेन हो, टेंशन हेडेक हो, वस्कुलर हेडेक हो, आखिर हेडेक होता क्यों है, इसके ट्रिगर्स पॉइंट जो होते हैं, आज उसी के बारे में बात करूँगा। कौन से ऐसे कारण हैं जो आपके सिर दर्द की शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो ये शुरुआत ही ना हो तो सिर, सिर दर्द भी नहीं होगा। अगर आपको पता चल जाए कि इन वजहों से मेरा सिर दर्द हो रहा है, आप उसको अवॉइड करिए, सिर दर्द गायब। अगर मेरा वीडियो देखने से सिर दर्द होता है तो बंद कर दीजिएगा वीडियो देखना, अगर अच्छा लगता है तो देखिएगा। सीधी सी बात है भाई, हम तो सच्ची बात करते हैं। चलो अब बताते हैं सबसे पहला कारण। ये पंद्रह कारण में से सबसे पहला कारण है स्ट्रेस, और उसके कारण होते हैं आपके बीवी बच्चे और बॉस। तीन बीवी या तीन थ्री बी याद करो, बीवी बच्चे बॉस। वैसे तो इसमें हस्बैंड भी आते हैं, है ना, दोस्त भी आते हैं, गर्लफ्रेंड भी आती है, बॉयफ्रेंड भी आते हैं। मेनली है स्ट्रेस, तनाव, मानसिक तनाव, तो इससे भी हेडेक हो जाता है। दूसरा वेदर, जैसे आजकल का वेदर है ह्यूमिड, इतना ह्यूमिड है, इतनी ह्यूमिडिटी ज़्यादा है और ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी, एक्सट्रीम किसी भी चीज़ की होगी तो हेडेक हो सकता है, ये बात ध्यान रखना। तीसरा स्ट्रॉन्ग परफ्यूम, अब परफ्यूम लगाते हैं ना, गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहे हो, वैसे तो बंदा नहाता नहीं है और गर्लफ्रेंड से मिलने के जा रहे हो पूरा उड़े लेते हैं इधर उधर दाएँ बाएँ, सिर दर्द तो होना ही है। ये तो गर्लफ्रेंड ने मना कर दिया मिलने से, ऊपर से इतनी स्ट्रॉन्ग परफ्यूम लगा के गए, उससे भी सिर दर्द हो गया। तो थोड़ा हल्की फुल्की लगाया करो, ठीक है। कॉफ़ी, जी हाँ, कॉफ़ी से हेडेक हो भी सकता है ठीक, और ज़्यादा बढ़ भी सकता है। ज़रूरत से ज़्यादा कॉफ़ी पीने से हेडेक हो भी सकता है, लेकिन हल्का फुल्का एक आध कप पीने से हेडेक कम भी हो सकता है, ये देखा गया है। और कई सारी दवाइयाँ जो हेडेक की होती है उसमें कैफीन होती है, तो इसीलिए मैं जो कॉफ़ी पी रहा हूँ बहुत हल्की सी है और मैं मुश्किल से आधा कप पीता हूँ बस, दैट्स ऑल, ठीक है। तो कॉफ़ी आपके लिए अच्छी भी है, कॉफ़ी बुरी भी है, बस ज़रूरत से ज़्यादा ना पिए। हेयर एक्सेसरीज, मतलब बालों में इतना टाइट बाँध दिया, पीछे गोला बना के पोनी टेल करके हीरोइन बन के निकल ली अपनी स्कूटी पे और वापस आई तो बाल कट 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 कट। और ऐसे ही सिख लोग जो पगड़ी पहनते हैं उनमें भी देखा गया, जिसको मेरे गुरुजी थे उन्होंने ही डायग्नोस किया था, पटका हेडेक बोलते थे वो इसको, पटका हेडेक। तो बालों में बहुत टाइट कुछ बांधने से भी हेडेक हो सकता है। पुअर पॉस्चर, बैठने का ढंग ही गलत है, या फिर बहुत ज़्यादा या तो नीचे स्क्रीन है आपकी बहुत ऊपर है, मतलब कि अगर पोस्चर गलत है उसकी वजह से भी हो सकता है। एक्सरसाइज, बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करने से, जॉगिंग करने से एक्सरसाइज हो सकता है। इवन कुछ लोगों को सेक्स करने के बाद भी हेडेक होता है। पार्टनर ही अगर ऐसा होगा तो सेक्स तो करने के बाद भी हेडेक होगा। कई लोगों के दिल की बात बोल देता हूँ मैं।
गूढ़ ज्ञान जिसको बोलते हैं गूढ़ ज्ञान, चीज़ चीज़ मत खाया करो ज़्यादा, जिनको हेडेक रहता है उनके लिए कह रहा हूँ। चीज़ में टायरामिन होता है जो हेडेक कर सकता है। यही चीज़ रेड वाइन के साथ है। वैसे कहते हैं रेड वाइन बड़ी अच्छी है, बड़ी अच्छी है, जिनको सिर दर्द रहता है उनको तो और ज़्यादा होगा रेड वाइन पीने से, टायरामिन इसमें भी होता है। प्रोसेस्ड मीट, जो बाहर से फ्रिज में से निकला हुआ मीट उठा के लाते हो खाते हो, उनमें भी टायरामिन होता है, वो भी, और फूड एडिक्टिव भी होते हैं, तो उनसे भी हेडेक हो सकता है। खाना टाइम पे ना खाने से भी हेडेक हो सकता है। मील ज़्यादा स्किप ना करें, टाइम पे खाएं। आजकल फैशन है इंटरमिटेंट फास्टिंग का, जिनको माइग्रेन हेडेक रहता हो वो इंटरमिटेंट फास्टिंग से दूर रहें, तीन तीन घंटे बाद थोड़ा बहुत खाते रहें। सुट्टा, स्मोकिंग, जो लोग सुट्टा मारते हैं, स्मोकिंग करते हैं, आजकल तो ई सिगरेट का भी फैशन है, तो उनमें निकोटीन होता है जो ब्लड वेसल्स को नैरो कर देता है, तो वहां से भी आपको हेडेक स्टार्ट हो सकता है। तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें आपको बता दी हैं, ठीक है। अब आपको एक चीज़ और बोलूँगा मैं कि टाइम पे सोएं, टाइम पे उठें। नींद अगर प्रॉपर नहीं होगी तो भी हेडेक हो सकता है। देखो हेडेक जिनको होता है उनको बहुत डिसिप्लिन लाइफ जीनी पड़ती है। टाइम पे सो, टाइम पे उठो, टाइम पे खाओ, सब कुछ टाइम पे होना चाहिए। बहुत ज़्यादा काम भी एक दिन में कर लिया तो भी मुसीबत है। तो हर चीज़ मॉडरेशन में होनी चाहिए, लाइफ बहुत डिसिप्लिन चाहिए जिनको हेडेक रहता है, ठीक है। और क्या करें, एक अपनी हेड डायरी बनाओ, Headache diary, sorry head diary नहीं, हेडेक डायरी। वहां पे लिखो कि आज मुझे हेडेक हुआ तो मैंने आज क्या ऐसा किया कि जिसकी वजह से हेडेक हुआ, तो आपको पता चल जाएगा कारण अपने हेडेक का। और रेगुलर मील खाओ, तीन तीन घंटे बाद कुछ ना कुछ खाते रहो। ज़्यादा गर्मी बरसात अगर है तो भाई बच के रहो और थोड़ा बहुत वॉक करते रहो और अपने आप को डी स्ट्रेस करो, योगा मेडिटेशन ये सब करते रहो, ठीक है। तो बस एक छोटा सा था। और डॉक्टर को कब दिखाना है, जब आपका हेडेक दवाइयों से ठीक ना हो रहा हो, जब आपका हेडेक बहुत फ्रीक्वेंट होना शुरू हो गया, हर हफ्ते दो तीन बार होना शुरू हो गया है, या हेडेक की इंटेंसिटी में चेंज आ गया है, पहले हल्का फुल्का रहता था अब ज़्यादा तेज होने लग गया है, ठीक है, तो डॉक्टर को जरूर मिले। और हेडेक के साथ अगर वॉमिटिंग हो रही है, दिखाई देने में प्रॉब्लम हो रही है, ब्लरिंग हो रही है, तो भी जरूर मिले। और सुबह आंख खुल जाती है हेडेक की वजह से, तो भी जरूर मिले, कोई बड़ी प्रॉब्लम ना हो तो अपने डॉक्टर से जाके मिले। तो एक छोटा सा टॉपिक हेडेक के ऊपर, तो खुश रहो। और फिर बार बार बोलता हूँ कि जितना है उतने में ही संतोष रखो। संतोष अभी चाय पिला, एक बाहर बैठा हुआ है मेरा पेशेंट है संतोष, बैठ जाओ कहना तो चाय पीता हूँ, कॉफ़ी है। तो संतोष, थोड़ा सा संतोष रखो, जितना है जितने की ज़रूरत है, थोड़ा सा है थोड़े की ज़रूरत है, यही कहना चाहता हूँ। तो जाते जाते ये सॉन्ग आपको सुना के जाता हूँ, तब हेडेक शायद आपका बढ़ जाए। <laughs> कोई लोगों का मेरी आवाज़ से हेडेक बढ़ जाता है। थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, ज़िंदगी फिर भी यहाँ खूबसूरत है।
थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है। जी हाँ, थोड़ा है और थोड़े की ज़रूरत है। ज़्यादा हर एक कोई उम्मीद करता है कि ज़्यादा मिल जाए, थोड़ा सा और मिल जाए, थोड़ा सा और मिल जाए। ये थोड़ा और मिलता नहीं है किसी को। सब इस दुनिया में भाग रहे हैं, कोई पैसे के पीछे, कोई किसी के पीछे। बस भागते भागते ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। किसी को मिल जाता है, किसी को नहीं मिलता। लेकिन हेडेक, खुशियाँ, उनका अलग ही कारण होता है। कुछ मिल भी जाए जो आप चाहते थे तब भी हेडेक नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। सु, सु, सुष्मिता सेन जी से पूछ लो <laughs> कि ललित मोदी से मिल के हेडेक होगा नहीं होगा, आगे चल के शादी करने के बाद या लिव इन में रहने के बाद इसकी कोई गारंटी है? भले ही मोदी जी पे कितना पैसा हो, ललित मोदी जी, मोदी जी नहीं, मोदी जी नहीं, ललित मोदी जी, मोदी। चलो ये मैं भी कहाँ पहुंच गया यार। चलो थैंक यू वेरी मच. आपका अपना डॉक्टर।